Hello everyone, welcome to Splendid Moms. अभी नेक्स्ट मंथ वेकेशन स्टार्ट होने वाला है, तो आप में से कितने पेरेंट्स ने ये ठान रखा है कि आप अपने बच्चे की हैंडराइटिंग पे वर्क करेंगे, यानी उसकी हैंडराइटिंग सुधारने में उसकी हेल्प करेंगे, स्पेशली Cursive writing. मेरा भी ये गोल है कि नेक्स्ट जो वेकेशन है उसमें मैं अपने बेटे को Cursive writing सिखाऊं, स्ट्रोक सिखाऊं और नीटली Cursive writing लिखना सिखाऊं। बहुत पेरेंट्स की ये कंप्लेंट होती है कि बच्चा individual letters लिख रहा है, बट जब वर्ड लिखने की बारी आती है, जब लेटर टू लेटर ज्वाइन करने की बारी आती है, बच्चा नीट नहीं लिख पा रहा है। एक्चुअल जो Cursive writing होती है उसका मतलब ही ये होता है कि बच्चे को लेटर टू लेटर ज्वाइन करना होता है वर्ड में, तभी वो cursive कहलाती है। तो कैसे प्रैक्टिस करवाना है और कौन सी टिप्स है जो आपको फॉलो करनी है, ये मैं अभी आपके साथ शेयर करूंगी। ये एक सैंपल किताब है, मेरे पास बुक है जो मैंने अपने बेटे के लिए ली है। जब भी Cursive writing हम कराते हैं ना, तो पहले cursive stroke जरूर प्रैक्टिस करवाते हैं। इससे बच्चे की ना hand movement इंप्रूव होती है, उसको हाथ को घुमाना अच्छी तरह से आता है, क्योंकि Cursive writing होती ही ऐसी है कि जिसमें पेंसिल को बहुत ज्यादा घुमाना पड़ता है letters ज्वाइन करने के लिए। तो इस तरह के स्ट्रोक जरूर आप प्रैक्टिस करवाइए। मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपके साथ शेयर किया था कि कौन से कौन से स्ट्रोक्स बहुत हेल्प करते हैं, बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं बच्चों को Cursive writing सीखने में। उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, ऊपर आई बटन में दिया है, वो वीडियो आप जरूर देखें। सो strokes सीखने के बाद, पेंसिल मूवमेंट अच्छी तरह से सीखने के बाद हम बच्चे को individual capital cursive letters और स्मॉल cursive letters प्रैक्टिस करवाते हैं। उनके पास स्कूल में एक किताब होती है या फिर आप शॉप से एक किताब उनको लेके देते हैं और individual letters, एक एक लेटर कैसे लिखना है वो हम सिखाते हैं। बच्चा सीख भी लेता है बहुत आसानी से, क्योंकि देख के लिखना होता है, कुछ जगह ट्रेसिंग होती है, कुछ जगह देखने के लिखना होता है। Individual लेटर लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बट जब letters को ज्वाइन करने की बारी आती है तब बच्चे को बहुत डिफिकल्टीज फेस होती है। तो उसके लिए आपको किस तरह से प्रैक्टिस करवानी है, कौन से कौन से लेटर कॉम्बिनेशंस प्रैक्टिस करवानी है जिससे बहुत हेल्प मिलेगी बच्चे को, ये मैं अब भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो स्ट्रोक सिखा दिया आपने, individual letters सिखा दिया आपने, उसके बाद सीधा वर्ड की तरफ मत बढ़िए, क्योंकि वर्ड कॉम्बिनेशन में जैसे कि थ्री letters होते हैं, फोर letters होते हैं, एक साथ चार पांच letters को ज्वाइन करके लिखना बच्चे के लिए थोड़ा डिफिकल्ट होता है इनिशियली, क्योंकि बहुत छोटे बच्चे हैं, यूकेजी फर्स्ट स्टैंडर्ड के बच्चे हैं। उनको सिखाने के लिए आप हमेशा 2 letter combination से स्टार्ट करिए। वर्ड इसीलिए भी मत सिखाइए क्योंकि अगर आप कोई वर्ड सिखा रहे हैं जैसे कि फ्रेंड, तो capital लेटर एफ को उसको फिर आर कैसे ज्वाइन करना है ये उनका उनको आइडिया नहीं होता। तो आपको capital letters and small letters का कॉम्बिनेशन उनको सिखाना चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है पहली वर्कशीट जहाँ पे हम capital letters and small letters दोनों एक साथ सिखा रहे हैं, जिससे उनको आइडिया आए कि ओके स्मॉल बी कैपिटल बी इस तरह से दिखते हैं, स्मॉल सी कैपिटल सी इस तरह से दिखते हैं। इसके अलावा capital letters के साथ small letters को कैसे ज्वाइन करना है इसका भी आइडिया हम दे रहे हैं। तो यहाँ पे ये पहली वर्कशीट जो कि बहुत हेल्पफुल रहेगी, वर्ड से पहले आप इस तरह की वर्कशीट जरूर प्रैक्टिस करवाइए। So capital A and small B, capital A and small B, capital B and small C, then capital C and small D. क्योंकि कैपिटल हो गया है, हम स्मॉल डी हो गया है, हम कैपिटल डी की तरफ बढ़ रहे हैं। Capital D and small E, then small के बाद आता है capital E and small F. इस तरह से हर capital letter and हर लेटर का स्मॉल वर्जन भी आप सिखा सकते हैं, प्रैक्टिस करवा सकते हैं। बहुत सारे पेरेंट्स कहते हैं कि बच्चा नीट नहीं लिख रहा है, इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है, आपको प्रैक्टिस करवानी ही होगी। Specially 2 letter combination, 3 letter combination से आप स्टार्ट करिए एंड I assure you कि वो नीटली लिखना सीख लेगा स्लोली स्लोली। बट पहले आप 2 लेटर कॉम्बिनेशन से स्टार्ट करिए, वर्ड से, जो बड़े बड़े वर्ड्स होते हैं, बड़े बड़े sentences होते हैं, उससे बिल्कुल भी स्टार्ट मत करिए। सो, ये थी पहली वर्कशीट। जेड तक आप इस तरह से लिख के दीजिए, दो दो लाइन बच्चे को लिखने के लिए एनकरेज करिए। इसके बाद सेकेंड वर्कशीट है जहां पे हम डबल लेटर कॉम्बिनेशन बच्चे को प्रैक्टिस करवा सकते हैं। ए ए बी बी, इस तरह से ए ए बी बी। जितना प्रैक्टिस करवाएंगे ना उतना नीट बच्चा लिखना सीखेगा। कोई ट्रिक नहीं है, जैसे मैंने कहा Cursive Writing ओनली प्रैक्टिस के थ्रू बच्चे को आती है। उसको याद रखना होगा कि लिखते लिखते ही वो सीखेगा, जितना वो प्रैक्टिस करेगा उसको याद रहेगा कि किस तरह से लेटर को लिखना है और कैसे दूसरे लेटर के साथ ज्वाइन भी करना है। तो ये थी डबल लेटर वाली वर्कशीट जहां पे ए से जेड तक सारे जो डबल कॉम्बिनेशन है वो आप प्रैक्टिस करवाइए, U U, V V, W W, X X, Y Y, Z Z. Then coming to 2 letter combination, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, इस वाली वर्कशीट में हम हर लेटर की कॉम्बिनेशन बच्चे को सिखा सकते हैं। जहां पे हम ए से स्टार्ट कर रहे हैं, ए जो लेटर है इसके साथ हम सारे जो डिफरेंट 25 letters हैं उसका कॉम्बिनेशन बच्चे को लिखना सिखाएंगे। A B A C A D, इस तरह से ए बी ए सी। चाहे तो एक लाइन प्रैक्टिस करवाइए या दो लाइन प्रैक्टिस करवाइए, but slowly and steadily practice जरूर करवाइए, बच्चा जरूर सीखेगा और नीटली लिखना सीखेगा इस तरह की worksheets के थ्रू। सो ये है related to A A worksheet जहां पे हम A B A C A D से लेकर ए जेड तक हम वर्कशीट बनाएंगे। Then इसी तरह से हम बी की बना सकते हैं, B A B C B D B E till B Z, then C A C B C D, इस तरह से आप प्रैक्टिस उनको करवा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लेटर कॉम्बिनेशंस बनेंगे। आप सिंगल लाइन दीजिए, डेली एक पेज दीजिए बच्चे को लिखने के लिए, फटाफट 4-5 मिनट में वो मैक्स ये करके दे देगा, यकीन मानिए, और उसकी हैंडराइटिंग बहुत बहुत ज्यादा इंप्रूव होगी।
मैंने ऑनलाइन और नियर बाई शॉप्स में देखा है, बहुत सारी Cursive Writing बुक्स मैंने देखी है, बट आ, सारी worksheets एक ही किताब में कवर नहीं हो रही थी, इसलिए मैंने खुद अपनी एक डीआईवाई बुक बनाई है अपने बेटे के लिए, जिसमें मैंने तीन तरह की worksheets इंक्लूड की है जो अभी मैंने आपके साथ शेयर किया है। एक है कैपिटल एंड small letters वाली, then double letters, then different letter combinations with each letter. हर किताब में अलग अलग तरह की worksheets थी। कुछ बुक्स में तो डायरेक्टली individual letters के बाद वर्ड्स के साथ स्टार्ट किया गया था, जो कि मुझे पर्सनली पसंद नहीं आया था, क्योंकि मुझे लगता है कि 2 लेटर कॉम्बिनेशंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, 3 लेटर कॉम्बिनेशंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। उसके बाद ही हम बड़े बड़े वर्ड्स बच्चे को लिखना सिखा सकते हैं, वो खुद सीख लाएगा अगर आप बच्चे को इस तरह की कॉम्बिनेशन पहले सिखा दें। सो, मैक्सिमम अगर आप ये शीट्स बनाएंगे, और क्योंकि वेकेशन में बहुत सारी छुट्टियां होती हैं 2 महीने की, तो बच्चा आराम से एक एक पेज डेली कर सकता है। तो individual letters कॉम्बिनेशन की मैं बात करूं तो 26 uh, ये worksheets बन जाएंगी, प्लस ये जो 4 यहाँ पे आप देख रहे हैं, uh, 1 2 3 4, सो 4 26 प्लस 4 30 worksheets आप बना सकते हैं और अच्छे से, बहुत अच्छी तरह से बच्चे की प्रैक्टिस घर पे करवा सकते हैं। सो, ये जब सारे 2 लेटर कॉम्बिनेशंस बच्चा लिख ले, अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर ले, उसके बाद आप 3 लेटर वर्ड्स या 4 लेटर वर्ड्स उनको सिखा सकती हैं। जैसे कि अगर उसको कैट लिखना है, आप इस तरह से उसको एक्सप्लेन करिए, सी ए टी, ये होता है individual लेटर। जब आप उसको ज्वाइन करेंगे तो ये बनेगा सी ए टी, इस तरह से। इसी तरह से बॉक्स, तो कुछ 3 लेटर वर्ड्स लिख के दीजिए और बच्चे को प्रैक्टिस करने के लिए कहिए। 4 रूलर बुक में सिखाना ही बहुत बेहतर होता है आ, मेरे एक्सपीरियंस से, क्योंकि बच्चे को अलग तरह की जो बड़ी वर्कबुक होती है cursive में, उसमें सिखाना, फिर नोटबुक में दोबारा उनको नीट से लिखने के लिए कहना, ये उनके लिए थोड़ा डिफिकल्ट होगा। अगर आप डायरेक्टली अपनी डीआईवाई बुक बनाएंगे तो इसमें डायरेक्टली बच्चे सीख लेंगे, क्योंकि यहाँ पे उनको पता होता है कि कौन से लाइन से स्टार्ट करना है और कौन से लाइन पे एंड करना है, और यही बुक वो रेगुलर यूज भी करते हैं, तो इसी में उनको अच्छे से आदत हो जाएगी नीट से लिखने की। सो, इस तरह से आप इस वाली बुक में अपनी शीट्स बनाइए। पहले 2 लेटर कॉम्बिनेशन से स्टार्ट करिए, फिर जो मैंने वेरियस worksheets आपको बताई है वो प्रैक्टिस करवाइए, फिर आप 3 लेटर वर्ड्स, 4 लेटर वर्ड्स उनको दे सकती हैं डेली लिखने के लिए। I understand बच्चे छोटे हैं और वेकेशन में हम प्रैक्टिस की बात कर रहे हैं, तो वेकेशन में तो बच्चा लिखने के लिए जरूर मना करता है। तो जब आप वर्ड सिखा रहे हैं ना, तो मेरे पास एक टिप है, आप क्या करिए, जो वर्ड्स आप दे रहे हैं ना वो उनके फेवरेट वर्ड्स उनको दीजिए। जैसे कि किसी दिन उनकी कोई जो फेवरेट कलर है, दो से तीन कलर्स, उनके नेम्स उनको लिखने के लिए कहिए, या उनके जो फ्रेंड नेम्स है, जो उनके क्लास में जो उनके बेस्ट फ्रेंड्स है, उनके नेम्स आप एक बार लिख के दीजिए, उसको दो से तीन बार लिखने के लिए कहिए। फैमिली मेम्बर के नेम्स या फिर उनके पास जो पेट्स है या जो टॉयज है जिसमें उनका इंटरेस्ट है, जो कार्टून कैरेक्टर्स जिनको वो पसंद करते हैं, उनके नेम्स आप लिखिए और उन नेम्स को दो से तीन बार लिखने के लिए कहिए, चार या पांच बार लिखने के लिए कहिए। इससे उनका इंटरेस्ट भी रहेगा, उनकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो आप भी मेरी तरह बुक्स पर डिपेंड मत रहिए, इस तरह की फोर व्हीलर बुक लीजिए और अपनी खुद worksheets बनाइए बच्चे के लिए और उनको अच्छी तरह से प्रैक्टिस करवाइए इस सेशन में। सो, ये था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगा तो जरूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें। Happy parenting from Splendid Moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.